मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।
नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम महेश पलावत है। आप Skymet Weather देख रहे हैं, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अब जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन हमने देखा था, पहले क्या था कि लो प्रेशर एरिया बना था, वो आगे आया, यानी कि उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश से होता हुआ उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश के ऊपर एज अ लो प्रेशर आया और उसके बाद वो साइक्लोनिक सर्कुलेशन यानी चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बन गया उत्तर पूर्वी राजस्थान और उसके आसपास। और फिर ये इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन के रूप में देखा जा सकता है। और अब क्या हो रहा है कि आज हमें उम्मीद है कि दिल्ली, पंजाब के कुछ इलाकों और हरियाणा के कुछ इलाकों के साथ साथ और जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है, यहाँ बारिश की गतिविधियां जारी रह सकती हैं। और हालांकि जो इंटेंसिटी है वो धीरे धीरे अब कम होने लगी है। और जो राजस्थान के ज्यादातर इलाके हैं, यहाँ पर अब मौसम साफ होने के कगार पर आ गया है। कल तक हमने देखा था कि यहाँ बहुत अच्छी बारिश देखने को मिली थी और ये ऐसा थोड़ा सा हुआ था कि आखिरी वेदर सिस्टम है जो थोड़ा सा स्ट्रांग है, जो यहाँ तक पहुंचा है। और अब जो वेदर सिस्टम है वो हमें उम्मीद नहीं दिखाई दे रही कि वो यहाँ तक राजस्थान तक पहुंच पाएंगे। और अब आगे जो मानसून के कुछ दिन बचे हैं, यानी कि केवल 30 सितंबर तक मानसून की बारिश काउंट होती है। हालांकि मानसून का विड्रॉल कभी-कभी उससे भी ज्यादा डिले हो जाता है, लेकिन जो बारिश होती है वो 1 जून से लेकर के 30 सितंबर तक की काउंटिंग ही होती है। और अभी भी मानसून 7% आगे चल रहा है, 7% पूरे भारत में आगे चल रहा है। और ये जो इलाके हैं ये पूरे तरह से जून, जुलाई, अगस्त में हमने देखा था कि शुष्क थे, बारिश नहीं हो रही थी, हो रही थी तो एक दो दिन होती थी, उसके बाद फिर से गर्मी और उमस बढ़ जाती थी। लेकिन अब जाकर के हमने देखा है कि जाते जाते मानसून यहाँ पर सक्रिय हुआ है, मेहरबान हुआ है और दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, इन सारे इलाकों को बहुत अच्छी बारिश दी है इसने। और उत्तर प्रदेश में भी झमाझम बारिश देखने को मिली है। खास करके दिल्ली एनसीआर की बात करें तो 3-4 दिन से लगातार बारिश हो रही है और मौसम सुहावना हो गया है। तो अब क्या होगा कि जो जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद और लद्दाख, इन इलाकों में भी तो बारिश की गतिविधियां बहुत ज्यादा कम रहेंगी। अब हिमाचल प्रदेश से भी जो थोड़ी बहुत बारिश हो रही थी वो कम हो जाएगी। उत्तराखंड में आज और कल बारिश रहेगी, उसके बाद यहाँ पर भी बारिश की गतिविधियों में बहुत ज्यादा कमी देखने को मिलेगी। और अब आप देखिए एक एंटी साइक्लोन बन, बन गया है दोबारा, जो पहले बना था जिससे कि मानसून विड्रॉ हुआ था, लेकिन जब ये वेदर सिस्टम आया तो ये ये एंटी साइक्लोन को हटा दिया इसने। एंटी साइक्लोन होता है यानी कि विपरीत चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र। चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र में आप देखिए कि घड़ी की उल्टी दिशा में हवाएं घूमती हैं, जिसके कारण ये हवा ऊपर उठती है और ठंडी होती है और कंडेंस होकर के बादल बनाती है और बारिश देती है। लेकिन जो चक, विपरीत चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र है यानी एंटी साइक्लोन है, यहाँ घड़ी की दिशा में घूमती है और ये सबसिडेंस होता है, यानी कि हवाएं नीचे की तरफ आती हैं। जब नीचे की तरफ आती है तो गर्म होती है और उससे क्या होता है कि जो बादल वगैरह नहीं बनते, मौसम साफ रहता है। और दूसरी बात यह है कि ये उत्तर पश्चिमी दिशा और पश्चिमी दिशा से हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं जो शुष्क होती हैं, क्योंकि ये जो पूरा इलाका है आप देख सकते हैं सिंध, बलूचिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ये यहाँ पर कोई बड़ा पानी का स्रोत नहीं है, कोई समुद्र वगैरह नहीं है, तो यहाँ से जो हवाएं आती हैं वो शुष्क होती हैं और ये ही हवाएं हैं जब ये धीरे धीरे पूरे यहाँ तक आ जाती है तो क्या होता है कि ये मानसून को हटाना शुरू कर देती है, क्योंकि जब शुष्क हवाएं रहेंगी और नमी कम होती जाएगी तो मॉइस्चर जब कम हो जाएगा, बारिश खत्म हो जाएगी, तो यही क्राइटेरिया होता है कि मानसून को विड्रॉ करना शुरू कर देते हैं। तो मौसम विभाग तभी डिक्लेयर करेगा, यानी कि तीन चार दिनों के बाद ये जो मानसून की लाइन अभी यहाँ तक है विड्रॉल की, वो थोड़ी देर आगे बढ़ेगी और मंथ के एंड तक थोड़ा सा और आगे बढ़ जाएगी और अक्टूबर के पहले सप्ताह में हो सकता है कि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के कुछ भागों से मानसून विदा ले ले। उसके लिए अभी इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन एंटी साइक्लोन बनने के कारण क्या होगा कि अब जो पश्चिमी राजस्थान और गुजरात है यहाँ पर मौसम पूरी तरह शुष्क रहेगा। वैसे कई दिनों से शुष्क बना हुआ है, लेकिन अब इसके कारण बारिश की उम्मीद जो थोड़ी बहुत भी थी वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। और ये अच्छी बात है क्योंकि अब यहाँ पर जो हार्वेस्टिंग वगैरह है यानी फसलों की कटाई वगैरह आराम से हो पाएगी। अब बाकी इलाकों की बात करें, जैसे दिल्ली में कल से बारिश कम हो जाएगी, हरियाणा और पंजाब में भी खत्म हो जाएगी और उसके बाद भी दिल्ली में छुटपुट बारिश की गतिविधियां हो सकती हैं। जैसे मैंने पहले भी बताया था आपको कि जब बादल हट जाते हैं लेकिन नमी, क्योंकि इतने दिन से बारिश हो रही है, नमी है, पानी है पूरे इलाके में भरा हुआ है, तो जैसे ही थोड़ा तापमान बढ़ेंगे तो जो ये जो ये यानी कि नमी है ये गर्म होकर के ऊपर उठेगी हवा और उसको कंडेंस होगी, बादल बनाएगी और गरजने वाले बादल कुछ इलाकों में हल्की फुल्की बारिश बौछारें देके चले जाएंगे। अब क्या होगा कि ये साइक्लोनिक सर्कुलेशन आपने देखा कि थोड़ा सा इधर आया है, तो अब उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में अभी भी बारिश होगी, खास करके जो उत्तरी जिले हैं, लखीमपुर खीरी से लेकर बहराइच, नजीबाबाद और सहारनपुर, बिजनौर से लेकर के गोंडा बस्ती और सिद्धार्थनगर, कुशीनगर, इन इलाकों में बारिश की गतिविधियां हो सकती हैं। बाकी इलाकों में हल्की बारिश होगी। और अब एक और साइक्लोनिक सर्कुलेशन बिहार के आसपास आप देख सकते हैं, तो इसके प्रभाव से अब बिहार में आज से बारिश बढ़ जाएगी और अगले दो तीन दिनों तक अच्छी बारिश कई इलाकों में देखने को मिलेगी। हालांकि बहुत ज्यादा भारी बारिश नहीं होगी, लेकिन जो राहत है किसान भाइयों को जो अभी तक नहीं मिल पाई थी वो अब मिलेगी और यहाँ पर बारिश की गतिविधियां कुछ दिनों तक चलती रहेंगी। इसका असर सब हिमालयन वेस्ट बंगाल, सिक्किम में भी देखने को मिलेगा, पूर्वोत्तर राज्यों में भी देखने को मिलेगा। और आप देखिए ये जो ट्रफ रेखा है, पहले हम पिछले मैप में हमने देखा था यहाँ से आ रही थी, अब ये थोड़ी सी आगे से आना शुरू हुई है, यानी कि अब आप देखते हैं इस तरह से आ रही है, ये आ रही है। तो अब इसका प्रभाव क्या होगा, ये थोड़ी सी अंदर आएगी तो आजकल से क्या होगा कि झारखंड, गंगे पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और कोस्टल आंध्र प्रदेश के साथ साथ तेलंगाना के कुछ भागों में बारिश की गतिविधियां अब बढ़ने वाली है। और हालांकि जैसे मूसलाधार बारिश तो नहीं होगी, लेकिन फिर भी जो मौसम पिछले दो तीन दिनों से शुष्क जैसा हो गया था, यानी कि बहुत हल्की बारिश हो गई थी, थोड़ी सी बारिश बढ़ जाएगी। तो हैदराबाद से लेकर के खम्मम, वारंगल, आदिलाबाद, निजामाबाद, ये सारे इलाके बारिश देखेंगे। विदर्भ, मराठवा, विदर्भ में भी कुछ बारिश की गतिविधियां देख सकते हैं और पूर्वी उत्तर प्रदेश के जैसे मांडला वगैरह है, ये इलाकों में लाइट टू मॉडरेट रेन हो सकती है। छत्तीसगढ़ के कई इलाकों में एक बार फिर बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी। अंबिकापुर, सरगुजा, कोरिया, कोरबा से लेकर के दुर्ग, राजनांदगांव, रायगढ़, रायपुर, बलौद बाजार और जगदलपुर तक। और उसी तरह से उड़ीसा के कई इलाकों में मॉडरेट शावर्स हो सकते हैं। उत्तर तटीय आंध्र प्रदेश में श्रीकाकुलम, विजयनगरम, विशाखापट्टनम, मछलीपट्टनम, काकीनाडा, इन इलाकों में भी लाइट टू मॉडरेट रेन देखने को मिलेगा। <coughs> माफ कीजिएगा।
ये नागपुर, अकोला, अमरावती, वाशिम, भंडारा, गोंदिया, ब्रह्मपुरी, ये जो इलाके हैं यहाँ पर भी हल्की बारिश या एक दो मॉडरेट स्पेल देखने को मिलेंगे। कुल मिलाकर के अब जो पश्चिमी मध्य प्रदेश है यहाँ बारिश की गतिविधियां कम हो जाएंगी। ग्वालियर संभाग में गुना, शिवपुरी, शाजापुर, नीमच, धार, खांडवा, खरगोन, उज्जैन, रतलाम, बरवनी, अलीराजपुर, इन इलाकों में बारिश की गतिविधियां बहुत कम हो जाएंगी, हल्की हो जाएंगी और धीरे धीरे यहाँ से मौसम साफ होने लग जाएगा। और ये अब पूरा जो, जो पूर्वी राजस्थान है यहाँ पर भी बारिश की गतिविधियों में भारी कमी देखने को मिलेगी, मौसम साफ होने लग जाएगा। पश्चिमी राजस्थान और गुजरात मैंने पहले ही बता दिया शुष्क रहेंगे। कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र और मराठवाड़ा ये इलाके भी बारिश की गतिविधियां बहुत ज्यादा कम देखेंगे, हल्की बूंदाबांदी ही रहेगी। अब मुंबई में अभी भी तीन चार दिनों तक छुटपुट बारिश की गतिविधियां रहेंगी, मौसम अच्छा रहेगा, यानी गर्मी और उमस से अभी निजात मिलती रहेगी। और ये हवाएं देखिए आप इस तरह से पहले यहाँ से आ रही थी, अब ये आ, अंदर से आ रही हैं, यहाँ थोड़ा सा मौसम ठंडा है तो ये ठंडी और शुष्क हवाएं जो आएंगी इसके कारण मुंबई में तापमान थोड़ा सा नीचे ही रहेगा, यानी कि मौसम सुहावना बना रह सकता है। और अगर हम और दक्षिण की बात करें तो यहाँ पर देखिए कोई भी वेदर सिस्टम आपको दिखाई नहीं दे रहा, ट्रफ यहीं तक आ रही है या कोई साइक्लोनिक सर्कुलेशन, लो प्रेशर कुछ भी नहीं है। तो तेलंगाना के दक्षिणी इलाके, आंध्र प्रदेश के दक्षिणी इलाके, पूरा कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, यहाँ पर बारिश की गतिविधियां ना के बराबर यानी बहुत ही ज्यादा कम देखने को मिलेंगी। लक्षद्वीप में भी बारिश नहीं होगी। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। तो कुल मिलाकर के मानसून के विदाई के लक्षण अब नजर आने लगे हैं और हालांकि बहुत देर हो गई है। पहले क्या होता था, जैसे मैंने आपको बताया कि एक, एक सितंबर से मानसून यहाँ से विदा लेना शुरू कर देता था पश्चिमी राजस्थान से, लेकिन अब उसकी रिवाइज डेट आई है पिछले साल से, तो उसमें क्या हुआ कि अब मानसून 17 सितंबर से विदा लेगा। तो 17 सितंबर से जब विदा लेगा तो लेकिन बाईस बीस तारीख से यहाँ से हटना शुरू हुआ है, लेकिन 20 तारीख के बाद से वहीं का वहीं है और आगे अब मानसून बढ़ा नहीं है। अब क्या होगा, मानसून की विड्रॉल धीरे धीरे शुरू हो जाएगी और अक्टूबर के पहले सप्ताह में काफी तेजी से मानसून पूरे इलाके से यानी कि उत्तर पश्चिम भारत से विदा होने की संभावना हमें दिखाई दे रही है। इसके आगे जो भी अपडेट होगा हम आपको आगे बताएंगे। Skymet Weather में अभी के लिए इतना ही।
मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।